तो वन विभाग ने लगबग 25 से 35 शमिकों को पेड़ों की कटाई का काम दिया था और पेड़ काटने के बाद उन्हें एक निश्चित राशी देने की बात भी कही कही थी लेकिन उस बात को बीते चार महीने का समय हो चुका है पर वन विभाग ने अब तक मजदूरों के वेतन का भुकतान नहीं किया है जिसके बात से सभी शमिकों ने वन विभाग को अगेराव कर अधिकारियों से वेतन भुकतान किये जाने की मांग की इधर वन मंडल अधिकारी शर्शी कुमार का कहना है कि इस विशय में जाज कमिटी में इठाकर जाज की जाएगा और जो भी बात सामने आएगी उसके आधार परकारे किया जाएगा मैं आया थे इस तरह के मुझे जानकारी मिली है जो अंडा से मिनी मादा चौक है उसमें पी डर्वी दिवारा जो हमारा स्टेंडर्ड नॉम्स है उस तो हस्तार रास्री हस्तांत्रित किया गया था और वहां पर व्रिक्षी कटाई चल रही है और यहां पर कुछ ब्रिक्ष ऐसे हैं जिनको हम ट्रांस लोकेट भी करना चाह रहे हैं और कुछ ब्रिक्ष ऐसे हैं जो की बिजली के जो तार है उसके आजू-बाजू है इस कारण से पुलगाओ रोड का लकड़ी कर जाई 12 किलूमीटर का था जिस कटाई को 1097 पेड़ था एस 1097 में सारे पेड़ कार दिये गए 147 पेड़ बचे हैं सारे पेड़ की कटाई करके पुलगाओ डिपो अंडर डिपो में लकड़ी ले जाके थप्पी करके चट्टा मार के सारे मजदूर के साथ काम करवाया गया और काम करके हम उसको कंपीड करके दे दिये हैं 147 पेड़ बच्चे हुए हैं जिसको हमारे विवाद के अधिकारी बोलते हैं उस पेड़ को कटाई किया जाए लेकिन हमारे मजदूर लोग को एक भी रूपे का भुकतार नहीं किया गया ह है इसलिए हम लोग काम को रोब दी हैं और हमारा काटने का आदेश किया तो लग पचीanden 20 और जब भी जाते हैं पेमेंट के लिए बात करने के लिए तो बोलते हैं कि आप जो काम बचे उसको पूरा करिए आपको दस दिन में पेमेंट के पूरा करवाया जाएगा तो ऐसा अस्वासन दे दे के चार मेने तक अभी हो गया हमको बहुत आर्थी ग्रूप से